हेलो एवरीबॉडी, क्या हाल है जी आप सभी के? सब ठीक ठाक, सब बढ़िया? मेरे बेटा आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि सेक्शन 54 जो कैपिटल गेन्स में एग्जेम्पशंस का सेक्शन है और सेक्शन 54 एफ जो कि अगेन कैपिटल गेन्स में एग्जेम्पशन का सेक्शन है, दोनों सेक्शंस के अंदर न्यू एसेट के अंदर इन्वेस्ट करने का टाइम पीरियड क्या है। अगर हम लोग सेक्शन 54 की बात करें तो आप सबको अच्छे से याद है कि एक रेसिडेंशियल हाउस को ट्रांसफर करके हमें पैसा कैपिटल गेन्स का, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स का पैसा दूसरे रेसिडेंशियल हाउस के अंदर इन्वेस्ट करना होता है। इसी प्रकार से अगर हम लोग 54 एफ की बात करें तो किसी भी प्रकार का कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स हो किसी भी एसेट के ऊपर, उसका पैसा हम लोगों को इन्वेस्ट करना होता है again in a residential house. Section 54 और 54 एफ दोनों का इन्वेस्टमेंट करने का जो टाइम पीरियड है वो एग्जैक्टली सेम है। मैं एक पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर, डायग्राम फॉर्म के अंदर आपको उसका टाइम पीरियड समझाऊंगा, बड़े अच्छे तरीके से समझ आएगा। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट है। आज Monday fourteenth of November, fourteenth of June, fourteenth of June को आज मैं शाम 7 और से लेके 8 बजे तक अनअकैडमी के ऊपर special class, that is 100% free of cost class ले रहा हूं, जिसके अंदर मैं आपके साथ Income tax के केस स्टडीज डिस्कस करूंगा। इस क्लास में ज्वाइन कर सकते हैं आप आज शाम 7 बजे से। उसके लिए आपको एक इनविटेशन कोड मेरा यूज करना होगा जो है CA johar. फ्री क्लास है, कोई पैसा चार्ज नहीं होगा। सिर्फ क्लास के अंदर एंटर करने के लिए आपको मेरा कोड यूज करना है CA johar. आप मेरा कोड यूज करके इस क्लास को देख सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको क्लासेस का लिंक दे रहा हूं ताकि आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके सीधा शाम को 7 बजे मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो केस स्टडीज हैं मैं डेली के लूंगा। आज मंडे है, मंडे से लेकर सैटरडे तक डेली शाम 7 से लेकर 8 बजे मैं आपके साथ ये केस स्टडीज डिस्कस करूंगा। आज 14 जून है, आज से हम लोग इसको स्टार्ट कर रहे हैं। आइए इसके बाद अब मैं आपके साथ ये टाइम पीरियड स्टार्ट करता हूं जो कि कॉमन टाइम पीरियड है for making an investment under section 54 and section 54 F। जो मैं यहां पे डायग्राम में लिखूंगा, बनाऊंगा, वही चीजें मैं डायग्राम बनाने के बाद आपको लिटरेचर में भी लिखवा दूंगा। तो पहले डायग्राम देखिएगा, कॉपी करना हो बाद में कॉपी कर लेना, मेरे को आप 5 मिनट दे दीजिए, 5 मिनट में मैं आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा। सुनेगा, देखिएगा, समझेगा। मान लीजिए आपके पास एक मकान है, रेसिडेंशियल हाउस है, रहने की जगह मकान, और आपने इसे ट्रांसफर कर दिया, आपने इसे ट्रांसफर कर दिया, मान लेते हैं ट्रांसफर कर दिया आपने ऑन 30 नवंबर 2020, ऐसा मैं मान रहा हूं। नवंबर 2020 में आपने इस मकान की ओनरशिप को ट्रांसफर कर दिया। ट्रांसफर करने पे आपके पास एलटीसीजी आएगा, अब आप इस एलटीसीजी के दो में से कोई एक काम कर सकते हैं। पहला काम, इस एलटीसीजी के अमाउंट के ऊपर अपना Income Tax पे कर दीजिए, बहुत अच्छा है, इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। लेकिन आप कहते हो नहीं साहब Income Tax नहीं दूँगा, कोई बात नहीं, मत दो, लेकिन उस केस में क्या करो, फिर इस पैसे को, एलटीसीजी के पैसे को इन्वेस्ट करो दूसरे मकान में। अब ये दूसरे मकान में इन्वेस्ट कब करना है? सरकार ने कहा बेचने से पहले अगर आपने मकान खरीदा है तो हम आपका एलटीसीजी एग्जेम्प्ट कर देंगे, बेचने से पहले खरीद लेना। बेचा कब था? नवंबर 20 में। नवंबर 20 में बेचने से पहले एक नया मकान परचेज कर लेना। लेकिन क्वेश्चन आता है भाई कितना पहले? भाई मैंने 10 साल पहले परचेज किया तो एग्जेम्पशन मिल जाएगा? नहीं, सरकार ने कहा बेचने से पहले एक साल के अंदर अंदर, तो within one year, within one year क्या करना है? परचेज करना है। यहां पे ऊपर लिख रहा हूं मैं परचेज, परचेज करना है बेचने से पहले। तो एक साल का मतलब हो गया, यहां पे तारीख आ जाएगी पहली दिसंबर 2019। पहली दिसंबर 2019 से एक साल काउंट करोगे तो 30 नवंबर 2020 तक पहुंच जाओगे। अब देखो यार, ऐसा है, बड़ी ईमानदारी की बात, मैं बहुत ही एवरेज मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं, जैसे आप में से 99% स्टूडेंट्स होंगे। आपके परिवार में भी और मेरे परिवार में भी ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम बेचने से पहले खरीद लें। यार इतना पैसा थोड़ी ना है हमारे पास, इतना सरप्लस थोड़ी ना है कि पहले हम खरीदे उसके बाद पुराने मकान को बेचें। भाई मेरे पास तो नहीं है, एटलीस्ट या मेरे परिवार के पास तो नहीं है। उम्मीद करूंगा आप में से भी 99% लोगों के पास इतना पैसा नहीं होगा। तो फिर क्या करें? सरकार को हमने कहा भाई हमारे पास तो पैसा है नहीं कि तुम कहो कि पहले मैं खरीदूं उसके बाद मैं पुराना बेचूं, भाई ये तो पॉसिबल है नहीं। तो सरकार ने कहा चल कोई बात नहीं, अगर ये पॉसिबल नहीं है तो एक और काम कर लेना। और वो एक काम क्या होगा? वो एक काम ये होगा, वो एक काम और ये होगा कि बेचने के बाद, बेचने के बाद आप पैसा इन्वेस्ट कर दो। तो भाई ये तो पॉसिबल है कि जब मैं बेच दूं कुछ एक्स्ट्रा, अ, मेरे पास पैसा आ जाए तो मैं नया मकान पे पैसा इन्वेस्ट करूं। तो बेचने के बाद कौन सी तारीख तक, बेचने के बाद कौन सी तारीख तक? सरकार ने कहा बेचने के बाद due date, due date of filing of, due date of filing of ITR तक। अब due date of filing of ITR क्या होगा? बहुत बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल है, सुनते चलना। हमारा फाइनेंशियल ईयर जाके खत्म हो जाएगा मार्च 21 में।
मार्च 21 में फाइनेंशियल खत्म होगा। मार्च 21 में फाइनेंशियल खत्म होने के बाद ही तो आईटीआर सबमिट करते हैं। और आईटीआर सबमिट करने की ड्यू डेट क्या रहती है? ज्यादातर केसेस में थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई, ऑब्वियसली बात है 21 होगा। कंपनीज के केस में अगर हम लोग बात करें तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2021, कंपनी को तो एग्जम्पशन मिलते नहीं, <coughs> एग्जम्पशन मिलते नहीं है, लेकिन बाकी वो सारे केसेस जहां पे ऑडिट करवाना जरूरी है उसके लिए भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर की ड्यू डेट है। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर की ड्यू डेट तक आपको ये पैसा इस्तेमाल करना होगा नए मकान के लिए। अगर ऑडिट होता है तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, अगर ऑडिट नहीं होता है तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आप ये पैसा इस्तेमाल कीजिए। आईटीआर ऑफ ड्यू डेट तक आपने ये पैसा इस्तेमाल करना है। कहां इस्तेमाल करना है, कैसे इस्तेमाल करना है, सरकार ने आपको यहां पे ये कह दिया कि साहब इस तारीख तक आप नया मकान परचेज कर लीजिए, परचेज नया मकान परचेज कर लो। कौन सी तारीख तक? आईटीआर के ड्यू डेट तक। लेकिन मान लो कि मैं आईटीआर के ड्यू डेट तक नया मकान परचेज नहीं कर पाता, मेरे को कोई मकान पसंद नहीं आ रहा, जो मकान पसंद आता है वो मेरे बजट के बाहर है, जो मेरे बजट के अंदर है वो पसंद नहीं आ रहा, अब क्या करूं? सरकार ने कहा कोई बात नहीं, तुम्हें पसंद नहीं आ रहा ना मकान, कोई बात नहीं, ये पैसा जाके जमा करवा दो बैंक में। किसी भी सरकारी बैंक में चले जाओ और बैंक में जाके एक अकाउंट खुलवाओ जिसका नाम होगा capital gain deposit scheme account, CGDS, capital gain deposit scheme account में जाके पैसा जमा करवा दो। जो पैसा आप capital gain deposit scheme account में जमा करोगे वो पैसा आपकी आईटीआर की ड्यू डेट तक जमा हो जाना चाहिए, या नया मकान परचेज कर लेना आईटीआर की ड्यू डेट तक, दोनों में से कोई एक काम कर लेना। अगर आपने पैसा बैंक अकाउंट में जमा करवाया तो फिर इस पैसे को विदड्रॉ करना कंपलसरी होगा, कंपलसरी टू विदड्रॉ। ये पैसा विड्रॉ करना जरूरी होगा, कंपलसरी है, ऑप्शनल नहीं है। विदड्रॉ करके क्या करना है? विदड्रॉ करके दो काम करोगे, या तो आपने पैसा जमा करवाया होगा मकान को परचेज करने के लिए, या आपने ये पैसा जमा करवाया होगा मकान की कंस्ट्रक्शन करने के लिए।
अच्छा, ये कैसे पता चलेगा? ये कैसे पता चलेगा कि पैसा कौन से पर्पस के लिए जमा हुआ? मेरे बेटा, ये जो बैंक अकाउंट है ना, capital gain deposit scheme account, ये वाला, इस बैंक अकाउंट में जब आपको बैंक अकाउंट खुलवाना होगा तो आपके पास एक डिक्लेरेशन फॉर्म होगा। उस डिक्लेरेशन फॉर्म के अंदर दो पार्ट्स हैं, part A, part B. Part A कहता है कि अगर आपने मकान परचेज करने के लिए पैसा जमा करना है तो पार्ट ए की डिटेल भरो, और अगर आपने मकान की कंस्ट्रक्शन करने के लिए पैसा जमा करना है तो फिर आप पार्ट बी की सारी डिटेल भरो। तो आपने जैसा डिटेल भरा उसके मुताबिक आप पैसे को इस्तेमाल करोगे। आपके मन में आ रहा होगा सर बाद में क्या मैं पर्पस चेंज करना चाहूँ तो हो सकता है? हाँ, हो सकता है। अब आपने जो पैसा बैंक अकाउंट में जमा करवाया था उसे विदड्रॉ करना जरूरी है, विदड्रॉ करके मकान को परचेस करना जरूरी है। ये मकान परचेस कब करना होगा? ध्यान से देखना, ये मकान परचेस कब करना होगा? सरकार ने कहा जब आपने ये पुराना मकान बेचा था ना, इस पुराने मकान के बेचने से दो साल के अंदर अंदर आपको ये नया मकान परचेस करना होगा। आपने पुराना मकान बेचा था, ये रहा, तो ये पुराने मकान को बेचने से दो साल के अंदर अंदर विद इन विद इन टू इयर्स आपको ये मकान, नए मकान में पैसा इन्वेस्ट करना जरूरी होगा। दो साल के अंदर अंदर। दो साल कहां से चेक करोगे? पुराना मकान जब आपने बेचा था, ये नवंबर 2020 में बेचा था, यहां से दो साल, दैट इज आपके पास टाइम पीरियड आ जाता है, दैट इज आपके पास टाइम पीरियड आ जाता है उनतीस नवंबर 2022। और मान लीजिए अगर आप नया मकान बना रहे हैं तो सरकार ने कहा पुराने मकान को बेचने के बाद विद इन थ्री इयर्स, पुराने मकान को बेचने के बाद within three years, that is उनतीस नवंबर 2023 तक आप अपने मकान की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर लेना। तो क्या करना है आपने, एक बार फिर से देख लीजिए आपने क्या करना है। आपने ये करना है कि जनाब पुराने मकान को बेचने के बाद दो साल के अंदर अंदर नया मकान <coughs> परचेज करना है, या आपने पुराने मकान को बेचने के बाद तीन साल के अंदर अंदर आपने नए मकान की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करना है। यह है आपका टाइम पीरियड। अब आप कहेंगे सर मान लो अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होगा? अब जरा समझते हैं, अगर मान लो ऐसा नहीं होता तो क्या होगा, जरा सीखते हैं एक एक करके।
अगर आपने आईटीआर की ड्यू डेट तक, यहाँ तक, अगर आपने आईटीआर की ड्यू डेट तक ना तो मकान परचेस करा, ना आपने बैंक में जमा करवाया, दोनों में से आपने कोई काम नहीं किया, तो आपके कैपिटल गेन का पैसा टैक्सेबल होगा, फिर आपको कोई छूट, कोई एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। दूसरी बात, जो पैसा बैंक अकाउंट में जमा करवाया उसे विदड्रॉ करना जरूरी है। विदड्रॉ नहीं करा तो फिर जैसे ही दो साल का या तीन साल का टाइम पीरियड कंप्लीट होगा, कंप्लीशन के बाद टैक्सेबल हो जाएगा। अब आप कहेंगे सर कैसे पता चलेगा? तो भाई बड़ा आसान है, पैसा जमा करवाते समय फॉर्म के अंदर डिक्लेरेशन दिया था ना, पार्ट ए में और पार्ट बी में। पार्ट ए किसका था? परचेज करने के लिए। पार्ट बी किसका था? कंस्ट्रक्शन करने के लिए। तो सरकार के पास सारी इंफॉर्मेशन आपकी। अगर आपने वो पैसा इस्तेमाल नहीं किया तो दो साल के बाद वो पैसा आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। कौन सा पैसा? जो बैंक अकाउंट में रखा हुआ है। कौन से बैंक अकाउंट में रखा हुआ है? सीजीडीएस अकाउंट में रखा हुआ है। आपने पैसा विड्रॉ कर लिया और विड्रॉ करके मकान परचेज कर लिया या मकान की कंस्ट्रक्शन कर ली, तो बल्ले बल्ले। मान लो अगर आप ना परचेज करते हो ना कंस्ट्रक्शन करते हो, लेकिन आपने पैसा किसी और काम के लिए इस्तेमाल कर दिया, कोई कार परचेज कर ली, शेयर्स परचेज कर लिए, गोल्ड परचेज कर लिया, बेटी की शादी में पैसा खर्च कर दिया, यूरोप चलने के घूमने के लिए, तो सरकार ने कहा this is misuse of the money, और जिस ईयर में आप मिसयूज करेंगे उस ईयर में आप उसे टैक्सेबल कर देंगे। तो ये आपके पास पूरे का पूरा चार्ट है। आप अगर ये चार्ट कॉपी कर चुके हैं बहुत अच्छी बात, अगर आपने चार्ट कॉपी नहीं किया है तो क्लास को पॉज करके आप इसे कॉपी कर लीजिए, थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा के पॉज कर करके आप ये पूरा चार्ट कॉपी कर लीजिए। मैं आपको दिखा देता हूं, ये आप पूरा चार्ट फुल स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। मैं इस समय फुल स्क्रीन पे हूं, मतलब, अ, मैं फुल स्क्रीन से हट चुका हूं। आप इसे फुल स्क्रीन के ऊपर, आप इसे फुल स्क्रीन के ऊपर ये पूरा चार्ट देख सकते हैं। ठीक है जी, पॉज कर लेना, पॉज करके इसे कॉपी कर लेना, और उसके बाद ये और अगर आपने कॉपी करना हो तो आप इसे पॉज करके कॉपी कर लीजिए। आपको बड़े अच्छे से समझ आ गया कि आपने कितने टाइम पीरियड तक इस मकान की कंस्ट्रक्शन करनी है या आपने इस मकान को परचेज करना है। अब ये सारी चीजें जो मैंने आपको लिखवाई, अ, डायग्राम में लिखवाई हैं, मैं यही सारी चीजें अब आपको यहाँ पे पॉइंट वाइज लिखवा रहा हूं। हमारे पास आ चुका है पॉइंट नंबर चार, ध्यान से पढ़िएगा पॉइंट नंबर चार में क्या लिखा था। To claim exemption, investment in residential house must be made in the following manner. Manner क्या है? Point number A, point number A, purchase another residential house, another residential house property within one year prior to date of, prior to date of transfer. ठीक है जी, यही डायग्राम में बनाया वही मैंने यहां पे लिखवा दिया। या फिर अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो दूसरा काम कीजिएगा, till due date of filing of ITR, till the due date of filing of ITR, ITR की ड्यू डेट तक, till the due date of filing of ITR, point number 1, invest amount of long-term capital gain in purchase of another residential house property या invest amount of LTCG in, invest amount of LTCG in a bank account called as capital gain, called as capital gain deposit account scheme, capital gain deposit account scheme, दोनों में से कोई एक काम करना और आ रहा है बार बार। उसके आगे लिखेगा point number C, amount invested, amount invested in capital gain deposit account scheme must be, must be withdrawn. पैसा विड्रॉ करना ऑप्शनल नहीं है, कंपलसरी है। It must be withdrawn to point number 1, purchase another residential house property within 2 years from date of transfer of old house property, old residential house property, old residential house property. और second, complete The construction of, complete the construction of another residential house property within 3 years, within 3 years, कहां से? From date of transfer of old residential house property. कितना ही आसान हो गया, कितना ही आसान हो गया, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो जो डायग्राम में लिखवाया वही चीज मैंने आपको लिटरेचर में लिखवा दी है।